नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारे यूटूब चैनल में दोस्तों यूपी एनेचम सत्रा हजार प्लस एनम स्टाफ नर्स फार्मासिस लैब टेकनिसियन महत्पूर नोटिस जारी हुई है दोस्तों इसमें बताया यही गया है कि इन पदों की संख्या घटना बढ़ना और भरती निरस संबंदित आयोग की तरफ से जो महत्पूर नोटिस फेकेशन आया है उसको आप में पूरा दिखा रहा हूँ वीडियो को इसकी पना करिएग दोस्तों अंत्य तक देखिएगा और वीडियो को एक लाइक कर दीजेगा दोस्तों जादा से जादा से जादा सेर कर दीजेगा तो सभी अभ्यर्थियों तक यह अपडेट पहुँच जाएगी और चैनल पर नए है तो सस्क्राइब जरूर चलिए दोस्तों अपडेट की तरफ बढ़ते हैं जो नोटेस्फिकेशन जारी हुआ है PDF लिष्ट है वो दोस्तों आज की डेट में देख सकते हैं 17.1.2023 से यह नोटेस जारी हुआ है लिखा है इसके साथ में यहां से आप देख सकते हैं 17.000 प्लस कांटेक्शुल वेकेंसी आफ एनम स्टाफ नर्स लैब टेखनीशन फार्मा सिस्टेलो पैथी पैथी अंडर वैरियस प्रोग्राम आफ एनेचम यूपी कांडली टेग रिफरेंस आफ यह दिया गया फिर उसके बाद यह यहां पर जो में में हैं दोस्तों मैं आप लोगों को बता रहा हूँ हाँ दोसों यहां से देखिएगा क्लाउज वी नोट डेटेल्ट एडवर्टाइजमेंट है नेचम यूपी रिजर्व दा राइट तो कैंसिल एनी और आल पोजिशन एट एनी स्टेज ऑफ दा रिकु का रहा हूँ दोस्तों इसका मतलब यही है अधिसूचना यह विग्यापन संख्या के संदर्व में जिसमें विभिन्न कारिक्रम जो 26-11 को जारी हुगा था नोटिस की किसन आपने देखा ही होगा जिसमें विभिन्न कारिक्रम के तहत एनम, स्टाफ नर्स, लाइब टेक्नी का संदर्वले महत्पूर निर्देशों का और विश्तिते विग्यापन के नोट का खंड भी एनेचम यूपी भरती प्रक्रिया के किसी भी चरण में किसी भी या सभी पदों को रद करने का अधिकार सुरचित रखता है भरती प्रक्रिया के दोरान किसी भी अस्तर पर रिख्तिया संख्या और स्रेणी भिन हो सकती है मतलब घटाई बढ़ाई जा सकती है इस संदर्म में इस अधिसूचना के माध्यम से निमलिकी संसोधन को सामिल किया गया है कारिकरम पद नाम और NUHM स्टाफ कुल रिख्तियां देख सकते हैं दोस्तों हैं यहीं नोटिस जो जारी हुआ दिखा रहा हूँ आप लोगों को यहां से देख सकते हैं NUHM स्टाफ नर्स टोटल वैकेंसी 23 यह प्रोग्राम के हिसाब से है और NUHM 6 वैकेंसी है टोटल NUHM फार्मा सिशलो 2 है NUHM लैप टेक्डिशन 3 है RBSK A9 40 है RBSK फार्मा सिशलो 2 है 43 है और Maternal Health A9 291 है मतलब टोटल 408 पद है यह पद देख सकते हैं दोस्तों यहां पर दिया गया है जो आजमगड राइबरेली सीतापूर आयोध्या बेटकर नगर एक एक पद ऐसे करके दिये गया है टोटल 23 पद यह है आपके NUHM के और उसके बाद जो है NUHM में वैकेंसी आप देख सकते हैं दोस्तों यह फार्मा सिश्ट की है वैकेंट पोजीशन की बात हो रही जो वैकेंसी है मैंने बताया कि घटाई बढ़ाई जा सकती है तो यह बढ़ाई हुई वैकेंट सीट है तब बढ़ी हुई है यह पोजीशन वारानसी में एक है और NUHM की और जीबी नगर में एक है नहीं टोटल दो है लैब टेख्निशन की वेकंसी टोटल देख सकते हैं दोस्तों तीन है जो वेकंसी डिटेल है इटावा बरेली लखनव एक-एक है एनम वेकंसी पोजीशन अनुएचम की है एक है आजमगर में फरुखाबाद में एक सहारनपूर में एक लखनव में तीन टोटल छे हैं एनम व 16 गाजिपुर में 89 टोटल 291 तो दोसों यह संसोधित है और RBS के एनम की जो है दोसों देख सकते हैं आगरा में दो अमरोहा में एक इस तरह से जो है दिया गया है टोटल 40 पद हैं थे से एम अमेठी में एक एक दो करके है दोसों और टोटल 43 पद हैं यह जो है दोस्तों आपका जो दिखाया गया है यह पदो की संक्षया संसोधित होकर है आयूग ने कहा है कि पदों की संख्या घटाई बढ़ाई जा सकती है या पद निरस्त भी किया जासते हैं भरती निरस्त भी की जा सकती है किसी भी दसा में दोस्तों जो नोटिस जा रहे हो ही बहुत ही महत्कुन है वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा क्योंकि 17,000 पदों की बात है इसमें जिसे यह नोटिस सभी तक पहुच जानी चाहिए वीडियो को जड़ ज़़ शेयर करिएगा चैनल पर नए तो सस्क्राइब दोस्तों जरूर कर लीजिएगा रिजियल और अथन्टिक अपडेट पाने के लिए और एक लाइक कर दीजिएगा मिलते हैं नेक्स वीडियो वीडियो को अन तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद